स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सहयोजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मत्स्य पालन क्षेत्र को औपचारिक बनाने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा के तहत एक केंद्रीय क्षेत्र की उपयोजना है। दो, इसका उद्देश्य जलीय कृषि बीमा खरीदने के लिए लाभार्थियों को एक मुश्त प्रोत्साहन प्रदान करना है। तीन, राष्ट्रीय मत्स्य पालन क्षेत्र डिजिटल प्लेटफॉर्म के तहत इस योजना का लक्ष्य असंगठित मत्स्य पालन क्षेत्र का क्रमिक तौर पर औपचारिकीकरण करना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल दो और तीन, बी केवल एक, सी केवल एक और तीन, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक, दो और तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना। यह योजना मत्स्य पालन सूक्ष्म एवं लघु उद्यमों का समर्थन करने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा के तहत एक केंद्रीय क्षेत्र की उपयोजना है। अतः कथन एक सही है। यह योजना मत्स्य पालन क्षेत्र को औपचारिक बनाने और वित्त वर्ष 2023-24 से वित्तीय वर्ष 2026-27 तक सभी राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में अगले चार वर्षों की अवधि में 6000 करोड़ रुपए से अधिक के निवेश के साथ शुरू की गई थी। उद्देश्य जलीय कृषि बीमा खरीदने के लिए लाभार्थियों को एकमुश्त प्रोत्साहन प्रदान करना। अतः कथन दो सही है। राष्ट्रीय मत्स्य पालन क्षेत्र डिजिटल प्लेटफॉर्म के तहत मछुआरों, मत्स्य किसानों और सहायक श्रमिकों के स्वपंजीकरण के माध्यम से असंगठित मत्स्य पालन क्षेत्र का क्रमिक औपचारिकीकरण। अतः कथन तीन सही है। मत्स्य पालन क्षेत्र के सूक्ष्म और लघु उद्यमों के लिए संस्थागत वित्त पोषण तक पहुंच को सुविधाजनक बनाना, मत्स्य मत्स्य उत्पाद और नौकरियों के रखरखाव के लिए सुरक्षा एवं गुणवत्ता आश्वासन प्रणालियों को अपनाने तथा उनके विस्तार को प्रोत्साहित करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। लिम्फेटिक फाइलेरियासिस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग है जो कुत्तों के माध्यम से प्रसारित फाइलेरिया परजीवियों के संक्रमण के कारण होता है। दो, संक्रमण बचपन में शुरू होकर वयस्कता तक संचय होता है, जिसके परिणाम स्वरूप अपरिवर्तनीय दीर्घकालिक रोग की स्थिति पैदा होती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। लिम्फेटिक फाइलेरियासिस, इसे आमतौर पर हाथी पांव रोग या एलिफेंटियासिस के रूप में जाना जाता है। यह परजीवी संक्रमण के कारण होने वाला एक उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग है जो संक्रमित मच्छरों के काटने से फैलता है, अतः कथन एक सही नहीं है। बता दें कि संक्रमण बचपन में शुरू होकर वयस्कता तक संचय होता है, जिसके परिणाम स्वरूप अपरिवर्तनीय दीर्घकालिक रोग की स्थिति पैदा होती है, अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे वन्य जीवों और पारिस्थितिक तंत्रों के संरक्षण तथा स्थिरता में निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए निर्मित किया गया है। दो, इसका प्रबंधन वैश्विक पर्यावरण सुविधा द्वारा किया जाएगा और निजी परोपकारी तथा सरकारी निवेश के माध्यम से धन जुटाया जाएगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क कोष, इसे वन्य जीवों और पारिस्थितिक तंत्रों के संरक्षण तथा स्थिरता में निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए निर्मित किया गया है। अतः कथन एक सही है। इसे वनाग्नि, बाढ़, चरम मौसमी घटनाओं और शहरी विस्तार जैसी मानवीय गतिविधियों के खतरों से बचाने के लिए किया जाएगा। इसका प्रबंधन वैश्विक पर्यावरण सुविधा द्वारा किया जाएगा और निजी परोपकारी तथा सरकारी निवेश के माध्यम से धन जुटाया जाएगा। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, Pradhan Mantri Mudra Yojana के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह सूक्ष्म और लघु उद्यमों को किफायती ऋण प्रदान करने की भारत सरकार की प्रमुख पहल है। दो, दस लाख रुपए से कम की गैर कृषि आय गतिविधियों के लिए व्यावसायिक योजना वाले भारतीय नागरिक मुद्रा ऋण ले सकते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Pradhan Mantri Mudra Yojana यह सूक्ष्म और लघु उद्यमों को किफायती ऋण प्रदान करने की भारत सरकार की प्रमुख पहल है। इसका लक्ष्य उनके वित्तीय समावेशन को औपचारिक बनाना या बिना वित्त पोषित लोगों को वित्त पोषित करना है। अतः कथन एक सही है। कोई भी भारतीय नागरिक जिसके पास विनिर्माण, प्रसंस्करण, व्यापार या सेवा क्षेत्र सहित गैर कृषि क्षेत्र की आय सृजन गतिविधियों के लिए व्यवसाय योजना है और उसे 10 लाख रुपए से कम के ऋण की आवश्यकता है, किसी बैंक, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस या गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी से पीएमएमवाई के तहत micro units development and refinance agency limited यानी मुद्रा ऋण प्राप्त कर सकते हैं। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, नजूल भूमि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, नजूल भूमि पर सरकार का स्वामित्व होता है, किंतु अमूमन इसे प्रत्यक्ष रूप से राज्य संपत्ति के रूप में प्रशासित नहीं किया जाता है। दो, राज्य आमतौर पर ऐसी भूमि को एक से नौ वर्ष तक की संक्षिप्त अवधि के लिए पट्टे पर आवंटित करता है। तीन, नजूल भूमि हस्तांतरण नियम 1956 वह कानून है जिसका उपयोग अधिकतर नजूल भूमि निर्णय के लिए किया जाता है।
उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। नजूल भूमि। नजूल भूमि पर सरकार का स्वामित्व होता है, किंतु अमूमन इसे प्रत्यक्ष रूप से राज्य संपत्ति के रूप में प्रशासित नहीं किया जा सकता है। अतः कथन एक सही है। राज्य आमतौर पर ऐसी भूमि को किसी भी इकाई को 15 से निन्यानवे वर्ष के बीच एक निश्चित अवधि के लिए पट्टे पर आवंटित करता है। अतः कथन दो सही नहीं है। कई राज्यों ने नजूल भूमि के लिए नियम बनाने के उद्देश्य से सरकारी आदेश जारी किए हैं, किंतु नजूल भूमि स्थानांतरण नियम 1956 वह कानून है जिसका उपयोग ज्यादातर नजूल भूमि निर्णय के लिए किया जाता है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, भारत के एनिमेशन, विजुअल इफेक्ट्स, गेमिंग और कॉमिक्स तथा एक्सटेंडेड रियलिटी यानी A V G C X R क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वर्तमान में भारत वैश्विक A V G C X R क्षेत्र के कुल उत्पादन का सात प्रतिशत हिस्सा साझा करता है। दो, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन ई पी दो हज़ार बीस A V G C X R उद्योग में प्रतिभा को निखारने के लिए एक अनुकूल पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत के A V G C X R क्षेत्र। A V G C X R क्षेत्र वर्तमान में दो दशमलव छह लाख व्यक्तियों को रोजगार देता है। इसके वर्ष 2032 तक 23 लाख प्रत्यक्ष नौकरियां पैदा करने का अनुमान है। साथ ही राजस्व वर्ष 2030 तक मौजूदा 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 26 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक होने की उम्मीद है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार वैश्विक A V G C X R क्षेत्र में भारत का योगदान मात्र शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत है। भारत में लगभग 25 से 30 प्रतिशत की वार्षिक वृद्धि और सालाना एक लाख साठ हजार से अधिक नई नौकरियां सृजित करने के साथ वर्ष 2025 तक वैश्विक बाजार हिस्सेदारी का 5 प्रतिशत यानी यूएसडी 40 बिलियन हासिल करने की क्षमता है। अतः कथन एक सही नहीं है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन ई पी 2020 में कक्षा 6 से स्कूल के पाठ्यक्रम में रचनात्मक कला, डिजाइन और खेल को एकीकृत किया गया है, जिससे A V G C X R के क्षेत्र में प्रतिभा के विकास के लिए अनुकूल वातावरण को बढ़ावा मिलेगा। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, रुपए के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह National Payments Corporation of India यानी एन पी सी आई द्वारा विकसित एक भुगतान प्रणाली और वित्तीय सेवा उत्पाद है। दो, यह एक घरेलू कार्ड भुगतान नेटवर्क है जिसका उपयोग पूरे भारत में स्वचालित टेलर मशीन यानी ए टी एम्स पॉइंट ऑफ सेल या बिक्री का एक बिंदु पीओएस उपकरणों और ई कॉमर्स वेबसाइटों पर किया जा सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। रूपे रूपे कार्ड भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी एनपीसीआई द्वारा विकसित एक भुगतान प्रणाली और वित्तीय सेवा उत्पाद है। अतः कथन एक सही है। यह एक घरेलू कार्ड भुगतान नेटवर्क है जिसका उपयोग पूरे भारत में स्वचालित टेलर मशीन यानी एटीएम्स, पॉइंट ऑफ सेल या बिक्री का एक बिंदु पीओएस उपकरणों और ई कॉमर्स वेबसाइटों पर किया जा सकता है। अतः कथन दो सही है। भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 भारतीय रिजर्व बैंक तथा भारतीय बैंक संघ को भारत में सुरक्षित इलेक्ट्रॉनिक भुगतान एवं निपटान प्रणाली बनाने का अधिकार देता है। अगला प्रश्न है, स्मार्ट ग्राम पंचायत परियोजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इस परियोजना को संशोधित राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान यानी आरजीएसए के तहत वित्त पोषित किया गया है। दो, इस परियोजना का लक्ष्य बिहार के बेगूसराय में ग्राम पंचायतों तक पीएम वाणी यानी प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस सेवा का विस्तार करना है। तीन, इस परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण शहरी विभाजन को पाटना, स्थानीय स्वशासन में उत्तरदायित्व और दक्षता को बढ़ावा देना है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। स्मार्ट ग्राम पंचायत परियोजना, इस परियोजना को संशोधित राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान यानी आरजीएसए के तहत वित्त पोषित किया गया है। अतः कथन एक सही है। स्वास्थ्य, शिक्षा और कौशल जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों में ऑनलाइन सेवाओं तक पहुंच बढ़ाने, ग्रामीण क्षेत्रों में जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए प्रौद्योगिकी के उपयोग पर जोर दिया गया है। इस परियोजना का लक्ष्य बिहार के बेगूसराय में ग्राम पंचायतों तक पीएम वाणी यानी प्रधानमंत्री वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस सेवा का विस्तार करना है। अतः कथन दो सही है। बेगूसराय अब पीएम वाणी योजना के तहत सभी ग्राम पंचायतों को वाईफाई सेवाओं से लैस करने वाला बिहार का पहला जिला बन गया है। इस परियोजना का उद्देश्य ग्रामीण शहरी विभाजन को पाटना, स्थानीय स्वशासन में उत्तरदायित्व और दक्षता को बढ़ावा देना है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, Female Genital Mutilation यानी एफजीएम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसमें वे सभी प्रक्रियाएं शामिल हैं जिनमें चिकित्सीय कारणों से महिला जननांग में परिवर्तन करना शामिल है।
दो, यह मुख्य रूप से पश्चिमी, पूर्वी और उत्तर पूर्वी अफ्रीका में प्रचलन में है। तीन, वर्तमान में भारत में एफजीएम प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु कोई कानून नहीं है। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Female Genital Mutilation यानी एफजीएम। एफजीएम में वे सभी प्रक्रियाएं शामिल हैं जिनमें चिकित्सा के अलावा अन्य उद्देश्यों के लिए महिला जननांग को बदलना अथवा नुकसान पहुंचाना शामिल है और इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लड़कियों और महिलाओं के मानवाधिकारों के साथ साथ उनके स्वास्थ्य और अखंडता के उल्लंघन के रूप में स्वीकार किया जाता है। अतः कथन एक सही नहीं है। यह मुख्य रूप से पश्चिमी, पूर्वी और उत्तर पूर्वी अफ्रीका के साथ साथ कुछ विशेष मध्य पूर्वी और एशियाई देशों में प्रचलित है। अतः कथन दो सही है। वर्तमान में भारत में एफजीएम प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु कोई कानून नहीं है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह किसानों को मूल्य स्थिरता और आय सुरक्षा प्रदान करने हेतु भारत सरकार द्वारा नियोजित एक प्रणाली है। दो, मूल्यों हेतु सिफारिशें कृषि लागत और मूल्य आयोग यानी सीएसीपी के द्वारा की जाती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी यह किसानों को मूल्य स्थिरता और आय सुरक्षा प्रदान करने हेतु भारत सरकार द्वारा नियोजित एक प्रणाली है। अतः कथन एक सही है। यह कृषि वस्तुओं के लिए न्यूनतम मूल्य के रूप में कार्य करता है, जिससे यह सुनिश्चित होता है कि किसानों को उनकी उपज के लिए न्यूनतम लाभकारी मूल्य प्राप्त हो। सरकार समय-समय पर इनपुट लागत, मांग आपूर्ति की गतिशीलता और मुद्रास्फीति के दबाव जैसे कारकों के आधार पर एमएसपी को संशोधित करती रहती है। कृषि लागत और मूल्य आयोग यानी सीएसीपी उत्पादन लागत के व्यापक आकलन के आधार पर एमएसपी की सिफारिश करता है। अतः कथन दो सही है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे वर्ष 2018 में राजनीतिक फंडिंग को पारदर्शी बनाने के लिए लागू किया गया था। दो, यह बॉन्ड 2000, 10,000, 2 लाख, 5 लाख और 1 करोड़ रुपए के मूल्य वर्ग में जारी किए जाते थे। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।